फ्रेंड्स, कोई भी त्यौहार हो और जैसा आपको पता है फेस्टिव सीजन चल रहा है तो मिठाइयाँ तो बनती ही बनती हैं, जो कि एक फेवरेट डिश होती है सभी की त्योहारों पर। तो हे फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं mohanthal barfi, वो भी घर में उपलब्ध इंग्रेडिएंट्स से बहुत ही कम सामान में ये बर्फ़ी बनकर तैयार हो जाती है। और परफेक्ट मेजरमेंट से अगर बर्फ़ी हम बनाते हैं तो बहुत ही स्वादिष्ट और बढ़िया बर्फ़ी बनकर तैयार होती है। तो इस तरह से घर पर हम देखिए कितने बढ़िया तरीके से बर्फ़ी तैयार कर सकते हैं, mohanthal barfi, जो कि सभी को बहुत ही पसंद आती है और बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले लिया है और इसमें 2 कप बेसन लेंगे और बेसन को छलनी से छान लेंगे। तो छानने से एक तो लम्प्स नहीं रहते हैं बेसन के अंदर और गंदगी भी निकल जाती है। तो इसके अंदर डालेंगे हम 3 चम्मच देसी घी, और देसी घी को मैंने यहाँ पर मेल्ट कर लिया है। और इसके बाद 3 चम्मच दूध डालेंगे। दूध कोई भी जो घर में हो वो डाल सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो घी और दूध को पूरी तरह से बेसन में मिला लेंगे और मिलाते रहेंगे जब तक ये एब्जॉर्ब हो जाए बेसन के अंदर। देखिए बिल्कुल बढ़िया तरीके से मिल चुका है। तो अब इसको हम दबा देते हैं और इस तरह से दबाकर 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। तो 10 मिनट के बाद देखिए बेसन और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। तो फिर से बेसन को हाथों से मसल कर एक सार कर लेते हैं। तो इस तरह से करेंगे दोनों हाथों के बीच में रखकर, तो कोई भी मोटी गुठली ना रहे, बिल्कुल बारीक दानेदार बेसन हो जाना चाहिए। और बाकी हम क्या करेंगे, इसको हम छलनी में छान लेते हैं तो एक जैसा हो जाएगा सारा बेसन। तो इस तरह से एकदम दानेदार बेसन मिलेगा हमें। अगर आप छलनी से ना छानना चाहो तो चावल छलनी होती है उससे भी छान सकते हैं, या फिर ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए बिल्कुल बढ़िया और परफेक्ट दानेदार बेसन मिला है। तो इसके बाद कढ़ाई लेंगे और इसमें हम आधा कप देसी घी डाल देंगे। तो घी गर्म हो गया है। तो घी के गर्म हो जाने पर ये छाना हुआ बेसन डाल देते हैं और इसको हम चलाते हुए भून लेंगे। और गैस का फ्लेम लो रखेंगे, लो फ्लेम पर ही हमें भून लेना है। तो चलाते जाएंगे और घी में भून लेंगे। तो ये लगातार चलाते रहना है जिससे कढ़ाई में ना लगे, क्योंकि स्वाद ख़राब हो जाता है फिर मिठाई का। तो इसलिए चलाते रहेंगे और भूनेंगे।
तो इसको तब तक भूनेंगे जब तक कि बेसन से खुशबू ना आने लगे। तो एक बहुत ही अच्छी सी प्यारी सी खुशबू आने लगती है और बेसन का कलर भी चेंज होने लगता है। तो समझो कि बेसन पूरी तरह से पक गया है। तो ये देखिए कढ़ाई में भी बेसन दिखाई दे रहा है अब। तो अभी पूरी तरह से पक चुका है। धीमी आंच पर भूनते हैं तो ज़्यादा अच्छी तरह से बेसन पक जाता है और बेसन से बहुत अच्छी और प्यारी सी खुशबू आने लगती है। तो समझो कि बेसन पक गया है। अब इसके अंदर डालेंगे हम 1 कप मलाई। तो ये मैंने ताज़ा मलाई ले ली है जो दूध से निकाल कर हम फ्रिज में रख देते हैं। तो इस मलाई को डालेंगे। तो हम यहाँ पर मलाई मोहनथाल बना रहे हैं, तो इसमें इस तरह से हम मलाई को डाल देते हैं और चलाते जाएंगे लगातार, जिससे पूरी तरह बेसन में मिक्स हो जाए। तो मलाई को हम फ्रीज़र में रखकर कई महीने तक यूज कर सकते हैं और फ्रीज़र में रख दें और जब चाहिए तो फ्रीज़र से बाहर निकाल कर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए कितना बढ़िया बेसन लग रहा है अब। तो कलर भी कितना बढ़िया आया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो पूरी तरह से पक चुका है और मलाई भी पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो चुकी है बेसन में ही। तो इस तरह से लगातार चलाते जाएंगे, इसको लो फ्लेम पर ही रखेंगे। और देखिए पूरी तरह से भुन चुका है बेसन। जब ये बेसन कढ़ाई छोड़ने लगे तो समझो कि इससे बर्फ़ी जम सकती है और पूरी तरह से तैयार है बर्फ़ी जमने के लिए। तो अब गैस बंद करेंगे और इसे हम अलग रखेंगे। अब चाशनी तैयार करने के लिए एक बर्तन लेंगे, 1 कप चीनी लेंगे। 2 कप बेसन लिया है तो 1 कप चीनी ले लेंगे और इसमें आधा कप पानी डालेंगे। सिर्फ आधा कप डालना है, चीनी डूब गई है। तो इसको चीनी घुलने तक पकाएंगे पहले तो। चीनी घुल चुकी है, इसके अंदर डाल देते हैं केसर के कुछ स्ट्रैंड्स और 1/4 चम्मच इलायची पाउडर और 1/4 से भी कम येलो फूड कलर डाल देंगे। इससे कलर बहुत अच्छा आएगा mohanthal barfi के अंदर। तो देखिए उसके बाद हमने 3-4 मिनट के लिए पका लिया है। तो एक तार की चाशनी बनानी है, ज़्यादा गाढ़ी नहीं करना है। तो इस तरह से अब चेक कर लेंगे एक बार। तो उंगली पर इस तरह से लेंगे और उंगली और अंगूठे के बीच में इस तरह से खींचते जाएंगे तो एक तार दिखाई दे रहा है। तो हमारी चाशनी बिल्कुल ठीक बन चुकी है। तो अब गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और अब ये जो हमारा बैटर है इसके अंदर चाशनी को डाल देंगे। अब इसको फटाफट मिला लेंगे, पूरी तरह से बेसन में मिलाते जाएंगे।
अभी ये देखने में लग रहा है कि बर्फ़ी नहीं जमेगी, पतला दिखाई दे रहा है, लेकिन ये पतला नहीं है, धीरे धीरे ये एब्जॉर्ब हो जाएगा बेसन के अंदर। ये देखिए कितनी बढ़िया तरीके से मिक्स हो चुका है। अब एक बार हम देख लेते हैं ये जम सकती है या नहीं। तो इस तरह से चम्मच पर लेंगे और ठंडा होने के बाद देखिए इस तरह से हटाएंगे और अब देखिए गोला बना लीजिए। अगर बन जाता है तो इसका मतलब ये जम सकती है। तो ये देखिए अब ये बर्फ़ी जम सकती है। तो इसको जमाने के लिए कोई गहरा बर्तन ले लेंगे और इस बर्तन को घी से ग्रीस कर लेंगे और इसमें पूरे बैटर को डाल देंगे। इस तरह से बैटर को डाल देते हैं। तो इसमें मोटे पीस काटते हैं तो ज़्यादा अच्छे लगते हैं mohanthal barfi के। तो इस तरफ से हम चम्मच के उल्टी तरफ घी लगा लेंगे और इसको चिकना करके इस तरह से हल्का हल्का प्रेस कर देंगे, जिससे ये बैटर एक जैसा दिखने लगेगा, कहीं से ज़्यादा कम नहीं होगा। और उसके बाद हम कुछ ड्राई फ्रूट्स लेंगे, पिस्ता बादाम लिए हैं मैंने, और उनसे गार्निश कर देंगे मिठाई को। तो इसके बाद इन्हें थोड़ा सा प्रेस कर देते हैं। पिस्ता बादाम डालने के बाद हल्का हल्का प्रेस करेंगे जिससे ये अंदर दब जाएंगे। इस बर्फ़ी को जमने में 7 से 8 घंटे का समय लग जाता है या पूरी रात रख सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे पूरी रात रखा है तो बिल्कुल बढ़िया बर्फ़ी सेट हो चुकी है। तो अब इसको हम मनपसंद साइज़ में काट लेते हैं। तो ये बर्फ़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और यदि आप मेरे जैसे मेजरमेंट के साथ बनाओगे, जिस तरह से मैंने बनाई है, तो बहुत ही बढ़िया और बिना बिगड़े हुए बर्फ़ी तैयार होगी। तो इसको काट कर हम सर्व कर सकते हैं। और इस तरह से हम फेस्टिवल के समय कभी भी बर्फ़ी घर पर ही बनाकर सर्व कर सकते हैं और खा सकते हैं, खिला सकते हैं। तो कितने अच्छे पीसेस तैयार हुए हैं, बहुत बढ़िया बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है, बिल्कुल सॉफ्ट और बढ़िया। तो इसे हम 15-20 दिनों तक आराम से रखकर खा सकते हैं। तो रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। यदि आपको मेरी ये वीडियोज़ पसंद आती हैं तो मेरी वीडियोज़ को लाइक और शेयर ज़रूर करें।
तो इस तरह से हम घर पर ही कितनी आसानी से घर पर उपलब्ध सामानों से mohanthal barfi तैयार कर सकते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया, एकदम परफेक्ट और दानेदार mohanthal barfi तैयार है।